नमस्कार दोस्तों, हिंदी ChessBase India चैनल पर मैं niklesh jain आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों मैं आज आपके लिए एक छोटा सा वीडियो लेकर के आया हूं, पर वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो बिगिनर्स हैं उनके भी काम आएगा और जो एडवांस लेवल के प्लेयर हैं उनके लिए थोड़ी सी एक प्रकार से एक्सरसाइज या ट्रेनिंग जैसी हो जाएगी। आज हम बात करने वाले हैं वाले हैं कि क्या होती है अरेबियन मेट। अरेबियन मेट क्या होती है। वैसे ये पैटर्न आपने कभी ना कभी देखा होगा। अरेबियन मेट एक्चुअली रुक और नाइट का कॉम्बिनेशन होता है, हाथी और घोड़े का कॉम्बिनेशन होता है। हम जानते हैं कि राजा भी एक ऐसा पीस है और घोड़ा भी एक ऐसा पीस है, नाइट और किंग, जो कि कॉर्नर पे कमज़ोर हो जाते हैं क्योंकि वैसे ही तो उनके पास लिमिटेड स्क्वायर होते हैं और अगर वो कॉर्नर में चले जाएँ तो उनके स्क्वायर जो है वो और कम हो जाते हैं। हमने अधिकतर ये देखा है कि राजा की जो मेट होती है, किंग की अधिकतर मात जो होती है वो कॉर्नर पर ही होती है। तो ये भी जो नाइट और रुक का कॉम्बिनेशन है वो कॉर्नर से रिलेटेड है और इसमें हमेशा याद रखने की ज़रूरत है कि अगर सेवेंथ रैंक या जो सेकंड रैंक है बोर्ड की, आप जैसे कि इसको इस तरीके से काउंट कर सकते हैं, ये ये यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके ये ये ये, अगर इसमें कहीं पे भी सामने वाले के रुक की प्रेजेंस है या आपके रुक की प्रेजेंस है, सावधान हो जाने की ज़रूरत है। साथ ही साथ इसके आसपास अगर नाइट पहुंच रहा है तो भी आपको सावधान हो जाने की ज़रूरत है, चाहे ये आपकी बारी हो या आपके अपोनेंट की। अगर आप लगा सकते हैं तो आप लगाइए, अपोनेंट लगा सकता है तो अपोनेंट लगाएगा। चलिए खैर आते हैं अपने पहले प्रॉब्लम पर। ये पोजीशन आप बोर्ड पर देख रहे हैं, अगर आप अभी घर पर देख रहे हैं तो पॉज कर दीजिएगा। ये पोजीशन ब्लैक टू मूव है और मेट ढूंढने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। उम्मीद है कि आपने पॉज किया होगा। यहाँ पर देखते हैं क्या होता है। ब्लैक खेलता है इस पोजीशन में रुक इंटू एफ थ्री, पीस मारा है भाई, या तो मत मारो, मारना तो पड़ेगा। और जैसे ही यहाँ पे ये पीस मारते हैं जी इंटू एफ थ्री, तो ब्लैक यहाँ पर खेलता है good move knight D four check. अब चेक है तो क्या कैसे चेक बच सकते हैं, दो ही ऑप्शन, या तो किंग एच वन चले जाएं या फिर रुक जी टू जो है वो बीच में डाल दें। तो पहले देखते हैं किंग एच वन जो कि मेन लाइन है, king H one, so knight into F three. और अब आप देखो यहाँ पर कि बिकॉज किंग कॉर्नर पर है, रुक ने उसके ये दो घर तो ऑलरेडी पहले से बंद किए, तो किंग के पास वैसे भी कोई स्क्वायर नहीं था। और ये जो स्पॉट बन रहा है यहाँ पर चेक एंड मेट हो रही है, और इसको स्टॉप करने का कोई सीधा तरीका है नहीं। या वही काम आप जो करेंगे जो पहले कर सकते थे, रुक जी टू बीच में लाएंगे तो ये चेक आएगी, फोर से वापस आना और ये मेट हो जाएगी। या फिर जैसे जब किंग एच वन नहीं गए थे वहाँ पर रुक जी टू जाएंगे तो भी नाइट एफ थ्री चेक के बाद किंग एच वन, रुक डी वन, रुक जी वन और रुक जी वन चेक मेट हो जाएगी। तो ये जो नाइट ये दो इंपॉर्टेंट स्क्वायर को कवर करता है और उसके बाद रुक आकर के जो है वो इंपॉर्टेंट स्क्वायर को कवर करते हुए यहाँ पर मेट कर देता है। तो कुल मिला के वो चारों स्क्वायर कवर हो जाते हैं और चेकमेट हो जाती है। तो, तो ये था पहला एग्जाम्पल, उम्मीद है कि ये आपको समझ में आया होगा। खैर अब अगर हम बात करें आगे आ, दूसरा एग्जाम्पल, ये जो दूसरा एग्जाम्पल है बड़ा इंटरेस्टिंग है।
क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि चाहे जो भी अटैक हो, वो किसी भी तरह के अटैक रहे हों, उनकी शुरुआत हमारे पूर्वज खिलाड़ियों ने ही की, जैसे विश्व चैंपियन थे जो इससे पहले, तो सबसे पहले जो विलियम विश्व चैंपियन थे विलियम स्टैनिज, वो भी बड़ा अटैकिंग प्ले खेलते थे। आप जैसे इस गेम को देख लीजिए, वो ब्लैक पीसेस से खेल रहे थे। यहाँ पर उनके खिलाफ रेनर करके एक प्लेयर थे। ये ये गेम खेला गया है 1860 में, मतलब आज से 160 साल पहले, ठीक है, 160 साल पहले, माय गॉड। तो यहाँ पर वाइट ने खेला F4 और सोचा कि इस नाइट को वापस पुश किया जाए, बट स्टैनिज के दिमाग में कुछ और चल रहा था और स्टैनिज ने यहाँ पे खेला नाइट F3। उनको और यहाँ पे वाइट को ऐसा लगा कि ये नाइट को हटाने के बाद वाइट ये पॉन मार लेगा और वाइट का पोजीशन जो है वो ठीक हो जाएगा। लेकिन वाइट के यहाँ पर तीन तीन मोहरे नहीं खेल रहे थे और वो किंग की पोजीशन को जो है वो थोड़ा सा कमज़ोर बना रहे थे, थोड़ा क्या काफ़ी कमज़ोर बना रहे थे। तो नाइट F3, इन्होंने रुक जी फोर मार दिया। अब आपकी बारी है, पॉज करिए और सोचिए कि अगर आप विलियम स्टेनिज होते तो इस गेम को कैसे फिनिश करते। उम्मीद है तो आपने देखा होगा। तो यहाँ पर ब्लैक खेलता है, मतलब विलियम स्टेनिज खेलते हैं और queen H four brilliant move. अभी एच टू पे मेट लगी है। प्रॉब्लम यह है कि रुक इंटू ये नहीं मारा जा सकता एच फोर, क्योंकि रुक जी वन चेकमेट हो रहा है। तो यहाँ पर क्वीन एच फोर आने के बाद उन्होंने जो है वो खेला रुक जी टू। यहाँ पर एक और ब्रिलियंट मूव आई, rook queen into H two check, sorry rook H two force और रुक जी वन चेकमेट। तो ये दूसरा एग्जाम्पल था अरेबियन मेट का। उम्मीद है कि ये भी आपको जो है पसंद आया होगा और याद रहेगा। अब चलते हैं अगले एग्जाम्पल की ओर। तो ये तीसरा एग्जाम्पल है। यहाँ पर लास्कर जो है वो वाइट पीसेस से खेल रहे थे और उन्होंने मरोग्जी, वही प्लेयर जो सिसिलियन के वेरिएशन के लिए फेमस है, उनके खिलाफ खेल रहे थे। मरोग्जी ने यहाँ पर खेला नाइट डी सेवन। उनको लगा कि वो अपना डिफेंस जो है वो मजबूत है, उनके पीसेस आसपास हैं। लेकिन यहाँ पर जो लास्कर थे उन्होंने अलग ही कुछ सोच के रखा हुआ था और लास्कर ने यहाँ पे ब्रिलियंट मूव खेली। पॉज करके सोच लीजिएगा, मैं बताता हूँ। चाल आई वाइट से क्वीन इंटू जी सिक्स और अभी थ्रेट है rook into H seven, rook H seven और queen H seven checkmate, even queen into H seven threat है। तो क्या करते हैं, तो उन्होंने यहाँ पर उनके अपोनेंट ने खेला knight in F into E five, मतलब उन्होंने यहाँ पर सपोर्ट बढ़ा दिया यहाँ पर। लेकिन ये भी क्या इनफ था? नहीं इनफ था। यहाँ पर लास्कर ने खेला rook into H seven, rook into H seven मारना पड़ा, फोर्स मूव, कोई मूव नहीं है ऑलमोस्ट यहाँ पर। And now queen G eight check, तो force rook G eight and now rook G eight final checkmate. तो ये भी एक और ज़बरदस्त फिनिश, एक और विश्व चैंपियन की। ये गेम खेला गया था 1900 में, मतलब आज से 120 साल पहले। इसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि पुराने विश्व चैंपियंस की हिस्ट्री को पढ़िए, उनके गेम्स देखिए, उससे आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा।
तो दोस्तों ये थे हमारे तीन एग्जाम्पल अरेबियन मेट के। उम्मीद है कि एग्जाम्पल्स आपको पसंद आए होंगे और थोड़ा आपका एंटरटेनमेंट हुआ होगा। जो बिगनर्स होंगे उनके लिए तो बहुत काम के हैं। तो यूं ही जुड़े रहिए चेस बेस हिंदी चैनल से और यूं ही अपने सुझाव भेजते रहिए। और अगर आप हिंदी भाषा में शतरंज को आगे ले जाने के लिए सहयोग करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से आप सहयोग भी कर सकते हैं। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।
तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। अपने सुझाव हमें जरूर दें और याद रखें शतरंज की हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें चेस बेस इंडिया चैनल से। जी हाँ, चाहे वो खिलाड़ियों के इंटरव्यू या फिर वो खेल का विश्लेषण, चेस बेस इंडिया हमेशा आपके लिए खबरें लाएगा सबसे तेज, सबसे जल्दी। सब्सक्राइब करें Hindi chess base India channel को। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन। फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर लाइक और शेयर करना ना भूलें।